अब इसमें लिखना है घर में रहें शुर अच्छित रहें आया नहीं प्राण निकल जाएंगे लिखते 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 ये टाइम 24 न्यूज में और मैं आपके साथ जोशना सीधी में करोना कर्फियू तोड़ने वाले को पुलिस अनोखी सजा दे रही है ऐसी सजा जिसमें उने शारिक तकलीफ तो नहीं हो रही लेकिन दिल पर बहुत बड़ा पोच जहिलना पड़ रहा है इस दुरान करोना गा लोग बेवजा और बिना समय देखे घर से निकल रहे हैं ऐसे लोगों के खिलाव एस पी पंकच कुमावत ने अनूठी सजा की शुरुआत की हैं पुलिस जैसे ही करोना गाइलेंस तोड़ने वालों को पकड़ती है वैसे ही उससे कौपी और पैन पकड़ा दी जाती है इन सब्सक्राइब बेवजा घर से नहीं निकलेंगे रोजी हो रहे हैं ना चलो दस दस उठक बैठक मारो बतना है जल्दी मारो जल्दी मारो जल्दी मारो एक एक कौपी दो दोनों को एक कौपी पकड़ो पहले कौपी ना दो एक कौपी और दो यह कौपी पकड़ों वहीं ख बढ़ेगा यहां बैठो जाड़ तोचके नहीं बैठना ऐसे बैठो बैठ जाओ इधर ते बैठो ज्यादा जगह मत घेरो हां कम दो गज की दूरी बना के बैठो अब इसमें लिखना है घर में रहें शुरक्षित रहें आयना नहीं प्राण निकल जाएंगा भी लिखते लि लखते रहां अधे घंटे में अगर दस पन्ने नहीं हुए तो फिर हो गया फेतो नाक मून सारे यंत्रतं चल ने लगए तुम्हारे अधरमें अच्छा नहीं लगता ना बोर हो रहे हैं तो नई नई चीज कुम्हें दिए हैं हैं तो यहां नहीं नहीं देंगे लिखो इस मामलें पुलिस अधिक्षक का कहना है कि बेवज़ा गूमरें लोगों के खिलाफ करवाई की जा रही है इसके बावजुद भी लोग मान नहीं रहे है पुलिस अभी तक 20,000 से जादा लोगों पर करवाई कर चुकी है इन से लाखों का जुर्माना वसूला जा चुका है देश और दुने की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं मारसाथ और देखते रहे हैं इंडिया टाइम 24 न्यूज